इस टीजर को देखके मुझे कही न कही बागबान मूवी की याद आ रही थी वेल मैं बात कर रही हूँ नाना बातेकर सर की वनवास मूवी के टीजर के बारे में जो अभी कुछी दिर पहले रिलीज हो चुकी है वेल वट अ बीउटिफुल इंट्रड़क्टरी फीलिंग वेल टीजर शुरू होता है विद डिरेक्टर अनिल शेर्मा स् प्रिवियस फिल्म्स जैसे की गदर टू अपने गदर के जलत आपको दिखेंगे जैराम श्रीराम जैराम जैराम इसकी धोनी से शुरू हो जाती है वैसे आजकल तो राम नाम बहुत सारे फिल्मों के गानों में आ रहे है चाहे वो सिंग हम अगैन हो या भूल भूले या ठ्री हो वेल इसमें भी बहुत सुंदर सा एक माहौल दिखता है in the beginning जैसे ही राम नाम का जब होता है आपको बनारस के घाड दिखते हैं बनारस के बहुत सी मंदिरों के drone shots दिखाए देते हैं एक मेले का scene दिखाए देता है बहुत सारे लोगों के साथ केसरी रंग उड़ रहे है इधर उधर पहुत हैपी सा माहौल दिखता है लेकिन अच्छानक से आपको दिखाए देते है नाना पाटेकर सर और वो बहुत ही confused दरावने लुक में नजर आते है इतने भीड के बीच वेल उसी के जस्ट बाद एक माउंटेन क्लाड घर दिखाए देता है जिसमें उनके funeral उनके last rights चल रहे होते है उनके photo पे माला चड़ाई होती है जबकि वो जिन्दा है तो इसी से पता चल जाता है कि उनके बच्चे शायद से बनारस लेके जाके उनको कही छोड़ देते हैं और इस treatment के उपर ही इस storyline के उपर ही ये movie based होगी I think it's going to be very soulful and heart-touching शायद से रोना भी आ सकता है और 90's की भी कही न कही मुझे याद दिला रही है ये movie और ये teaser वेल जो leading actor है नाना पाटेकर सर के साथ उतकर शर्मा उनकी भी हमें एक दो जलग दिखी लेकिन उनके character के बारे में कुछ खास पता नहीं चला वेल एक मंत्र भी सुनाई देता है पिता ही धर्म, पिता ही स्वर्ग, पिता ही परमम तपा और उसके बाद पिता के साथ ही ऐसा सुलूग करते हैं बच्चे जब वो बूढ़े हो जाते हैं एनिवें, लास्ट के डायलॉग में भी ऐसा पता चलता है कि इसी के उपर बेस्ट हो क्योंकि वो कहते है उतकर शर्मा के character से कि जब वो छोटे थे, डेर फिट के थे तब मैं उन्हें फेक देता तो और जो सोनो निगम के आवाज में background score आ रही है जहाँ पर आपको movie का tagline भी सुनाए देता है कि अपने ही देते हैं अपनों को वनवास उससे तो feel और भी ज़्यादा बढ़ जाती है वेल, आपको कैसा लगा teaser? Let us know in the comment